दोस्तों, अक्सर मैंने देखा है कि Plinth Beam की हाइट को लेकर के आप लोगों के मन में बहुत सारे डाउट होते हैं कि हमें अपने घर के लिए Plinth Beam की जो हाइट है वो कितनी रखनी चाहिए। कहीं हमने जो है अपने Plinth Beam की जो हाइट है वो बहुत कम तो नहीं रख दी है जिसकी वजह से हमें आगे फ्यूचर में बहुत सारी दिक्कत ना आ जाए। तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि एक्चुअल में स्टैंडर्ड हाइट क्या होती है, कि हमें अपने घर के लिए जो है Plinth Beam की जो हाइट होती है वो हमें कितनी रखनी चाहिए। तो सारी चीज़ जो इस वीडियो में हम क्लियर करने वाले हैं और I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए। दोस्तों, हमें अपने Plinth Beam की जो हाइट होती है वो हमेशा अपने एरिया की जो गली होती है, जिस एरिया में आपका मकान आप बना रहे हो तो उस एरिया की जो गली आपकी लगती है उसकी कंडीशन को देख के ही आपको जो है उसकी हाइट रखनी चाहिए आपके Plinth Beam की। मेरे कहने का मतलब दोस्तों ये है कि अगर आप जिस एरिया में मकान बना रहे हो उस एरिया की जो गली आपको लगती है आपके फ्रंट में या साइड में, अगर वो पूरी तरह से जो है कंप्लीट बन चुकी है, पक्की बन चुकी है, ठीक है, उसमें सीवर लाइन के कनेक्शन वगैरह या जो भी कोई भी काम पेंडिंग नहीं है, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको जो है अपने Plinth Beam की हाइट रखनी चाहिए, ठीक है। अगर मान लीजिए कि अगर आपकी जो गली लगती है जिस एरिया में आपका मकान है, साइड में या फ्रंट में, अगर वो कच्ची है तो उस कंडीशन में दोस्तों जो है आपको अपने Plinth Beam की जो हाइट है वो कितनी रखनी है। मतलब दोनों ही कंडीशन दोस्तों, मान लीजिए आपकी गली जो है कच्ची है या फिर गली जो आपकी पक्की है, तो दोनों ही कंडीशन में आपको मैं बताता हूँ कि आपको अपने Plinth Beam की जो हाइट है वो कितनी रखनी चाहिए। देखिए दोस्तों, मान लीजिए आपकी जो गली पक्की है, पहला केस, ठीक है, उसमें जो है सारा सीवर लाइन वगैरह या जितने भी वर्क होते हैं आपकी गली वगैरह में सारे हो चुके हैं, तो उस कंडीशन में दोस्तों आप मिनिमम जो है आप ढाई फीट तो आपको लेके चलनी है। अगर आप तीन फीट लेके चलते हो तो बहुत अच्छा है, ठीक है, तो तीन फीट जो है आपको हाइट लेके चलनी है। और इन केस दोस्तों मान लीजिए कि आपकी गली जो है वो कच्ची है, तो उसमें क्या है दोस्तों, उसमें गली में क्या है बहुत सारे वर्क होते हैं और जो है आप उस कंडीशन में आप साढ़े तीन फीट अगर आप लेके चलते हो तो दो, दोस्तों आपके फ्यूचर में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। दोस्तों मैं आपको साढ़े तीन फीट इसलिए बता रहा हूँ कि मान लीजिए फ्यूचर में कभी भी आपकी गली जो है बनती है तो उस टाइम पे जो है आपकी गली जो है उठेगी ज़रूर, ठीक है। जो आपकी पहले जो हाई जो लेवल होता है आपकी गली का वो कभी भी उतना नहीं रहता, हमेशा जब भी गली बनती है तो हमेशा गली उठती है, ठीक है। तो वो फ्यूचर के हिसाब से आपको साढ़े तीन फीट आप रखोगे तो दोस्तों भी मतलब कि, कि कभी भी आपका जो है जो आपका जो मकान है वो कभी झील में नहीं आएगा। तो दोस्तों आपको इतना मार्जिन एटलीस्ट साढ़े तीन फीट तो आपको लेके चलना ही चलना है कि भी आपकी गली जब भी बने तो दोस्तों वो क्या है कि इस लेवल को कभी पार ना कर पाए, ठीक है। तो ये हाइट आपको साढ़े तीन फीट अगर लेके चलते हो आप तो फ्यूचर में आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और अगर आपकी गली जो कंप्लीट बन चुकी है तो आप जो है तीन फीट आप रख सकते हो तो वो चलेगा, ठीक है। तो ये जो है इन्फॉर्म मैंने देखा दोस्तों कि ये चीज़ें जो है ना बहुत सारी जो है मतलब कि कन्फ्यूजन रहते हैं जब भी हम मकान बनाते हो कि हमें अपनी हाइट जो है Plinth Beam की क्या रखनी है। तो दोस्तों हम आपको दोनों कंडीशन मैंने आपको बता दिया है कि अगर आपकी गली जो पक्की है तो आप जो है तीन फीट रख सकते हो और अगर आपकी जो गली कच्ची है इसमें दोस्तों आपको जो है अपने Plinth Beam की जो हाइट है वो कितनी रखती है। तो दोनों कंडीशन मैंने आपको बता दी है। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग Plinth Beam की हाइट को लेकर के I hope दोस्तों आपके जितने भी डाउट्स होंगे वो सारे क्लियर हो गए होंगे। और अगर आपको दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching, धन्यवाद।